नमस्कार दोस्तों SBI Securities morning podcast में आपका फिर से स्वागत है। आज के पॉडकास्ट में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी में क्या उम्मीद करें इस पर चर्चा करेंगे और साथ ही ऐसे कौन से सेक्टर्स है, ऐसे कौन से स्टॉक्स है जिन पर आपको आज के दिन और आने वाले कुछ सत्रों के लिए ध्यान केंद्रित करना चाहिए, उस पर भी बात करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर हम सबसे पहले ग्लोबल मार्केट्स को देखें तो DXY जो है 106.30 के लेवल्स के ऊपर पहुंच गया। वहीं यूएस की 10 वर्षीय बॉन्ड यील्ड भी 4.55 के लेवल्स पर आ चुकी है। तो ये जियोपॉलिटिकल लेवल पे ज़रूर एक हद तक बड़ा कंसर्न बनकर उभर रहा है और इसका मुख्य कारण है ईरान और इसराइल के बीच जो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स हैं उनकी वजह से यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कच्चा तेल भी अब 87 से सीधा 90 डॉलर प्रति बैरल तक बढ़ गया है। तो ये ओवरऑल जो तनाव वाला चीज़ है ये कच्चे तेल की कीमतों को और बढ़ा सकता है और ये हमारे रडार पे ज़रूर होनी चाहिए। निफ्टी पर बात करें तो ईरान और इसराइल के बीच जो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स के कारण डाउ जोन्स फ्यूचर और एशियाई बाजारों में अचानक एक तेज़ गिरावट देखी गई है। उम्मीद है कि निफ्टी इक्कीस सात सौ पचास आठ सौ के करीब जो है गैप से खुलेगा। आगे बढ़ते हुए बाईस हज़ार बाईस हज़ार अस्सी एक प्रमुख रेजिस्टेंस के रूप में कार्य करेगा, जबकि इक्कीस छः सौ पचास इक्कीस छः सौ एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन के उभरेगा। इक्कीस छः सौ के नीचे कोई भी स्थायी कदम से इंडेक्स इक्कीस चार सौ तीस से इक्कीस तीन सौ अस्सी के लेवल्स तक बिकवाली का दबाव देख पाएगा। वहीं बाईस हज़ार अस्सी के ऊपर से कोई भी स्थायी कदम से शॉर्ट टर्म में बाईस दो सौ दस, बाईस दो सौ तीस के लेवल तक एक पुल बैक रैली आ सकती है। ओआई डेटा को देखिए तो निफ्टी पीसीआर वर्तमान में 0.80 पर कमजोर बना हुआ है फ्रेंड्स, जिसमें बाईस एक सौ बाईस दो सौ स्ट्राइक पर अच्छी खासी कॉल राइटिंग देखी गई है। वहीं बाईस हज़ार और इक्कीस आठ सौ में पुट राइटिंग भी देखी गई है। तो रेंज अगर हम देखते हैं तो इक्कीस छः सौ गैप डाउन को ध्यान में रखते हुए और बाईस हज़ार सत्तर ये रेंज निकल कर आ रही है। गैप डाउन के बाद बैंक निफ्टी की बात करें तो छियालीस पाँच सौ के करीब खुलते हुए आगे बढ़ते हुए सैंतालीस हज़ार सैंतालीस एक सौ एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में कार्य करेगा। वहीं पैंतालीस आठ सौ पैंतालीस सात सौ एक सपोर्ट के रूप में कार्य करेगा। पैंतालीस सात सौ के नीचे कोई भी स्थायी कदम से बैंक निफ्टी में फ्रेंड्स पैंतालीस हज़ार से चवालीस आठ सौ पचास तक के लेवल तक बिकवाली बढ़ सकती है। वहीं ऊपर की ओर सैंतालीस एक सौ से ऊपर जाने पर हमको एक बाउंस मिलेगा सैंतालीस पाँच सौ से सैंतालीस छः सौ की तरफ। ओपन इंटरेस्ट पर्सपेक्टिव से देखिए फ्रेंड्स तो बैंक निफ्टी पीसीआर वर्तमान में फिलहाल 0.66 पर है। सैंतालीस हज़ार सैंतालीस पाँच सौ स्ट्राइक और सैंतालीस हज़ार छियालीस पाँच सौ पुट पे अच्छी खासी राइटिंग जो है नजर आ रही है। तो आगामी सत्रों के लिए अगर हम देखें तो छियालीस एक सौ और सैंतालीस दो सौ की रेंज उभर कर आती हुई नजर आ रही है बैंक निफ्टी में। इस रेंज में बैंक निफ्टी ट्रेड करता हुआ हमको दिख सकता है। एफ I D I data को देखें तो एफ I ने बयालीस सौ साठ पॉइंट तैंतीस करोड़ की फिर से बिकवाली की, वहीं डी I ने बाईस सौ पिचासी पॉइंट बावन करोड़ रुपए की खरीदारी की।
इंडेक्स फ्यूचर्स के लिए जो एफआई का लॉन्ग शॉर्ट रेशियो वो काफ़ी कमज़ोर हो गया है, बत्तीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट हो गया है, क्योंकि शुद्ध आधार पर फ्रेंड्स उन्होंने इकहत्तर हज़ार पंचानवे इंडेक्स फ्यूचर्स बेचे हैं। वायदा के मोर्चे पर बात करें तो एफआई ने छप्पन हज़ार इकतालीस कॉन्ट्रैक्ट की बिक्री की है। वहीं विकल्प के यानी ऑप्शंस के मोर्चे पर देखें तो एक लाख सत्रह हज़ार सात सौ नवासी कॉल कॉन्ट्रैक्ट खरीदे हैं, वहीं बानवे हज़ार तीन सौ अट्ठाईस पुट ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट भी उन्होंने खरीदे हैं। तो फ्रेंड्स आज के पॉडकास्ट के लिए बस इतना ही। हमारे पॉडकास्ट को नियमित रूप से सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.